तो कैसे हो आप लोग, मेरा नाम रंजीत है और इस वीडियो में हम ये Redmi Y3 के बारे में बात करेंगे जो कल लॉन्च हुआ था इंडिया में। और भाई मैं पूरी सी अनबॉक्सिंग नहीं करूंगा क्योंकि मेरे इंग्लिश चैनल पे पूरी अनबॉक्सिंग कर दी थी, अगर आपको देखना है वो देख लो। इसमें मैं जल्दी से एक ओवरव्यू दे दूंगा इसका और मेरे जो इंप्रेशन है आपके साथ शेयर करूंगा क्योंकि करीबन 24 घंटे से मैं ये फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ। और भाई ये Redmi Y3 जो है एक सेल्फी सेंट्रिक स्मार्टफोन है। इसमें जो फ्रंट फेसिंग कैमरा दिया गया है वो 32 मेगापिक्सल का दिया गया है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरे जो थॉट्स हैं मैं वो आपको शेयर करने से पहले इसके जल्दी से स्पेक्स देख लेते हैं। और जैसा आप देख सकते हैं इसमें जो स्क्रीन दिया गया है एक 6.26 इंच का स्क्रीन दिया गया है और ये Snapdragon 632 SoC के साथ आता है, 3 या 4 GB RAM और 32 या 64 GB storage के साथ आता है। और पीछे का कैमरा जो है 12 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल डेप्थ का दिया गया है। तो भाई क्या सोचता हूँ मैं ये फ़ोन के बारे में। और पहली बात हम जो बात करेंगे इसके दाम के बारे में बात करेंगे। इसका जो दाम है ये बेस वेरिएंट है मेरे पास जो 3 GB RAM के साथ आता है और 32 GB storage आता है इसमें। इसका दाम है 10,000 रुपये। और एक और एक वेरिएंट आता है जो 4 GB RAM के साथ आता है और 64 GB storage है, उसका प्राइसिंग है 12,000 रुपये। और 10,000 रुपये के लिए मैं ज़रा कंफ्यूज्ड हूँ ये फ़ोन के बारे में क्योंकि Xiaomi के खुद के फ़ोन्स जो ये Redmi Note है 7 है ये 10,000 रुपये पे आता है और इसके जो स्पेसिफिकेशंस है बहुत ज़्यादा अच्छे हैं ये फ़ोन से। जैसा आप देखते हैं ये पीछे का जो पूरा बैग दिया गया देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन पूरा प्लास्टिक का बैग दिया गया है। ये Redmi Note 7 में ग्लास बैग दिया गया है। तो build quality definitely Redmi Note 7 की जो है ज़्यादा अच्छी है, इससे ज़्यादा बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी। और स्क्रीन के बारे में भी जब हम बात करेंगे, इसमें स्क्रीन का साइज़ ठीक है, आजकल 6.26 इंच 19:9 एस्पेक्ट रेशियो में दिया गया है। लेकिन अगेन स्क्रीन जो है ये 720p HD+ screen है, फुल HD नहीं है। तो भाई इसकी जो एक स्पेशलिटी है फ़ोन की सिर्फ फ्रंट फेसिंग कैमरा है, क्योंकि अगर हम कैमरा के बारे में भी बात करेंगे, भाई कैमरा अगर आप अच्छा दे रहे हो, कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन दे रहे हो, तो दोनों पीछे के और सामने के कैमराज अच्छे रहने चाहिए। लेकिन जैसा आप ये कुछ सैम्पल शॉट्स देख रहे हो पीछे के कैमरा से मैंने लिए थे, अगर जहाँ बाहर ले रहे हो, धूप है, ब्राइट लाइट है, वहाँ तो परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। लेकिन जब हम इंडोर लाइटिंग में आ जाते हैं तो कैमरा का परफॉर्मेंस रेयर फेसिंग का कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है, जैसा आप सैम्पल्स से देख सकते हो। लेकिन जब हम फ्रंट फेसिंग कैमरा के बारे में बात करेंगे, फ्रंट फेसिंग कैमरा की जो परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छी, बेहतरीन है। 32 मेगापिक्सल का कैमरा है और जैसा आप देख सकते हो ये सैम्पल शॉट्स जो मैंने लिए थे बहुत ही अच्छे आए। और इसमें जब हम पोर्ट्रेट बोके मोड भी एनेबल करते हैं, कैमरा का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। और एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी, इंडोर लाइटिंग और आर्टिफिशियल लाइटिंग में भी जब मैंने ये सैम्पल शॉट्स इससे लिए थे, जैसा आप सैम्पल्स देख सकते हो, ये भी बहुत अच्छे आए फ्रंट फेसिंग कैमरा। सो लगता है Xiaomi ने सिर्फ फ्रंट फेसिंग कैमरा पे कॉन्सेंट्रेट किया, तो फ्रंट फेसिंग का कैमरा का परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छा है ये फ़ोन का। तो अगर आप सेल्फी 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 लेते हो तो आप ये फ़ोन ले सकते हो। लेकिन यार सेल्फी ही एक चीज़ जो नहीं है फ़ोन में, ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है फ़ोन की आपको देखना चाहिए। और ये दाम के हिसाब से, जो दाम इसका 10,000 रुपये है, मेरे हिसाब से दाम कुछ बहुत ज़्यादा है ये फ़ोन का, क्योंकि जो स्पेसिफिकेशंस है ये फ़ोन के उसके हिसाब से इसकी प्राइसिंग मेरे हिसाब से करीबन 8 और 9 हज़ार के बीच में रहनी चाहिए थी। क्योंकि Xiaomi का खुद का Redmi Note 7 जो है ये 10,000 रुपये पे आता है और ये इससे कहीं ज़्यादा बेटर है बिल्ड क्वालिटी में। प्रोसेसर जो इसमें दिया गया है Snapdragon 660 का दिया गया है और ये काफ़ी बेटर फ़ोन है। चलो Xiaomi को नहीं देखते हैं, कंपटीशन को देखते हैं। जब कोई नया फ़ोन लॉन्च हो रहा है मार्केट में तो कंपटीशन भी हमें देखना चाहिए। तो कंपटीशन के हिसाब में भी ये कुछ कच्चा पड़ जाता है, क्योंकि 9,000 रुपये में हमें ये Realme 3 मिलता है। अगेन इसका जो प्रोसेसर है इससे बहुत ज़्यादा पावरफुल है। ये इसमें Helio P70 आता है जो आराम से Snapdragon 632 को बीट कर लेगा। तो मेरे हिसाब से, और इसका रियर फेसिंग कैमरा जो है ये जो Y3 है उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो मेरे हिसाब से 9,000 रुपये पे ये Realme 3 कुछ ज़्यादा बेटर फ़ोन है इससे। हाँ, लेकिन सेल्फी में अगर सिर्फ सेल्फी या सेल्फी आपको लेनी है तो हाँ सेल्फी का कैमरा इसमें अच्छा है, लेकिन दूसरे चीज़ों के बारे में क्या, अगर भाई सिर्फ आपको सेल्फी या सेल्फी लेना है तो आप ये Y3 को देखो। लेकिन यार सेल्फी हर चीज़ नहीं होती है, उसके अलावा का अगर आपको देखना है तो मेरे हिसाब से ये कच्चा पड़ जाता है। और अगर आपको सिर्फ Xiaomi का फ़ोन भी लेना है तो Redmi Note 7 इससे कहीं ज़्यादा अच्छा है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा। भाई लोग, ये मेरा हिंदी का चैनल है, अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लो। अभी के लिए तो बस इतना ही, चलता हूँ, फिर मिलेंगे।